Hi guys welcome to question bank craft आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं पाँच बहुत ही सुंदर से सर्दियों के मफलर जो हमने laddu gopal जी के लिए तैयार किए हैं। ये मफलर laddu gopal जी को आप बहुत अच्छे से वेयर करा सकते हैं, वो बहुत ज़्यादा क्यूट लगेंगे। पाँच बहुत ही यूनिक तरीके के डिज़ाइन आज के वीडियो में आपको मफलर के देखने को मिलेंगे। और हमने सारे यहाँ पे करोशिया करके, कुछ हैंडमेड पैटर्न्स लगा के बहुत ही यूनिक तरीके से हमने इनको डिज़ाइन किया है। तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा। सबसे फ़र्स्ट मफलर है गाइज़ हमारा ये। तो यहाँ पे गाइज़ ये सारे मफलर मैंने और मेरी मम्मी ने मिलके बनाए हैं। ये देखिए, उन्होंने इस तरीके से करोशिया करके पूरा इसका एक अच्छा सा गर्म रहने वाला बेस तैयार किया। ग्रीन, वाइट, रेड ये तीन कलर्स है इसमें। और साथ में मैंने इस तरीके के दो रोजेस बनाए थे बहुत ही सुंदर से। ये हमने बुकरम की पट्टी, जस्ट एक बुकरम की पट्टी के ऊपर ऊन को लपेट के बनाए थे। इनका पूरा ट्यूटोरियल मैंने laddu gopal जी की एक ऊनी पोशाक में आपको दिया हुआ है, उसमें हमने इनको बनाना भी सीखा था। ये देखिए कितने ज़्यादा सुंदर लग रहे हैं। तो उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। यहाँ पे देखिए कान्हा जी को आप पहना के इसको इस तरीके से पीछे की तरफ़ डाल सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा गर्म रहेगा उनको ये। उनके कान वगैरह सब अच्छे से कवर हो जाएँगे, वो बहुत ज़्यादा क्यूट लगेंगे। ये देखिए, कलर कॉम्बिनेशन भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है इसका, आप भी इस तरीके का कलर कॉम्बिनेशन फॉलो करते हुए इनको बना सकते हैं। नेक्स्ट हमारा ये वाला मफलर है गाइस, पिंक और येलो कलर में। यहाँ पे येलो येलो और पिंक पूरा इसके ऊपर जाली वगैरह का काम है। ये पूरा करोशिये की ही बेस है मोस्टली हर यहाँ पे मफलर में। और इसमें कुछ ना कुछ अच्छा सा एक अलग ही लुक ऐड करने के लिए एट दी एंड हमने यहाँ पे कुछ ना कुछ लगाया है। जैसे पहले वाले में रोजेस लगाए थे, इसमें हमने यहाँ पे टेसल लगाए हैं। और अगर आप चाहते हैं कि इन मफलर का पूरा का पूरा ट्यूटोरियल वीडियो आपको मिले तो प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा इस वीडियो के नीचे। और ये क्या है हमारे laddu gopal जी के लिए तीसरा मफलर। देखिए कितना ज़्यादा सुंदर बनाया हमने इसको। करोशिये का काफ़ी प्यारा डिज़ाइन है इसमें इस तरीके का जाली जाली का। और अगर आप चाहेंगे तो मैं इनकी वीडियोस आपको जल्दी ही दे दूँगी। बाकी आगे बहुत सारे विंटर रिलेटेड वीडियो आने वाले हैं। और यहाँ पे देखिए इसके नीचे की तरफ़, यानी कि इसके एंड वाले पार्ट की तरफ़, हमने एक फर फर का डिज़ाइन यहाँ पे लगाया है पूरा पिंक कलर की वूल से। पिंक और क्रीम कलर का कॉम्बिनेशन है इसमें। और ये आप इस तरीके से नॉर्मल भी पहना सकते हैं। इसके अलावा चाहें तो ऐसे करते हुए भी पहना सकते हैं, ये पीछे की तरफ़ चला जाएगा। और हर साइज़ के laddu gopal जी के लिए आप बड़े आसानी से इनको बना सकते हैं।
अब नेक्स्ट ये वाला है, आप सोच रहे होगे कितना ज़्यादा सुंदर लग रहा है, एकदम विंटर वाली फीलिंग आ रही है इसमें। तो ये पूरा फर फर का हमने डिज़ाइन क्रिएट किया और ये मैंने आपको बनाना भी सिखाया था। जी हाँ गाइज़ एक वीडियो था जिसमें दो पोंचू एक साथ हमने कान्हा जी के लिए बनाने सीखे थे। उसमें मैंने आपको ये फर का पैटर्न कैसे बनाते हैं वो दिखाया था और कलर कॉम्बिनेशन का तो आपको आइडिया लग गया, आप अपने हिसाब से रख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आपको उस वीडियो को देखना होगा जिसमें मैंने ये सारे कुछ बनाने सिखाए हैं। उसके बाद आप अपने laddu gopal जी के हिसाब से इनको बना के फिर जो मोटी वाली निडल होती है जिसमें हम ऊन को पिरोते हैं, उससे एक के बाद एक के बाद एक इन सबको ऐसे पिरो लेना और उसके बाद यहाँ पे मोती, कोई भी हैंग करते हुए मोती या कोई पॉम पॉम्स के डिज़ाइन, कुछ भी आप आगे की तरफ़ यहाँ पे बना सकते हैं। तो ये भी देखिए काफ़ी ज़्यादा सुंदर है और बहुत ही यूनिक है, आप भी ज़रूर इसको ट्राई करिएगा। आपको सबसे सुंदर अभी तक कौन सा वाला मफलर लगा है इसके बारे में भी आप कमेंट्स में बताइएगा। अब ये है हमारा फिफ्थ यानी कि लास्ट मफलर जो हमने ऑरेंज, ग्रीन और ये मोती लगाते हुए बनाया है। यहाँ पे इसका पूरा ये बीच में हमने करोशिया किया हुआ है। ये देखिए गाइस, ये यहाँ पे पूरा का पूरा सिंगल करोशिया करते हुए बनाया है। ये देखिए, आपको I hope camera में डिज़ाइन अच्छे से दिख रहा होगा। काफ़ी ज़्यादा प्यारा डिज़ाइन है। और साथ में ग्रीन कलर के पैटर्न हमने लगाए हैं मोती के साथ। इस तरीके के पैटर्न हम इसलिए लगाते हैं क्योंकि एक तो कान्हा जी के लिए बनाया है और साथ में गर्म भी बहुत रहते हैं। तो आपको आज तो कमेंट सेक्शन में मुझे दो चीज़ें पक्का बतानी है कि ये आपको कैसे लगे सारे के, ये बताइएगा। साथ में इनमें से आप कौन सा वाला सीखना चाहते हैं ये भी बता सकते हैं। और कलर कॉम्बिनेशन भी किसका आपको प्यारा लगा, मुझे तो सारे के सारे बहुत ही यूनिक और बहुत अच्छे लगे। वैसे अब तक काफ़ी तरीके की वूलन ड्रेसेस और पोंचू वगैरह की वीडियो हमने कान्हा जी के लिए पोस्ट किए हुए हैं, सब आप हमारे चैनल पर देख सकते हैं और आगे बहुत अच्छे अच्छे वीडियोस आप लोगों के लिए आने वाले हैं गाइस। तो अगर आपको आज का ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आगे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको टाइम टू टाइम मिलते रहें। तो चलिए फिर मिलेंगे अब अपने अगले वीडियो में ऐसी अच्छे आइडिया के साथ। तब तक के लिए bye, take care, Hare Krishna, Radhe Radhe. Thanks for watching guys.